दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री, आम आदमी पार्टी के नेता और आबकारी नीति घोटाले में मुख्य अभियुक्त Manish Sisodia को नियमित जमानत सुप्रीम कोर्ट से भले ना मिल पाई हो, लेकिन उन्हें दिवाली से ऐन पहले अपनी बीमार पत्नी सुनीता सिसोदिया से मिलने के लिए राउज एवेन्यू अदालत ने एक दिन की मोहलत जरूर दी है। Manish Sisodia शनिवार को अपनी पत्नी से सुबह 10 बजे से शाम 4 बजे तक के बीच उनसे मिल सकेंगे। अब हम आपको बताएं कि पीछे की कहानी। Manish Sisodia ने अपनी पत्नी से मुलाकात के लिए दिवाली से पहले पाँच दिनों की मोहलत मांगी थी कि पाँच दिन उन्हें अंतरिम रूप से अपनी पत्नी से मिलने के लिए की इजाज़त दी जाए ताकि वो दिवाली पर अपनी पत्नी के साथ रह सकें। सुनवाई शुरू हुई तो जो मेडिकल सर्टिफिकेट और मेडिकल रिपोर्ट्स लगाई गई हैं, अदालत ने सीबीआई और ईडी से पूछा कि क्या आपने जो सर्टिफिकेट और रिपोर्ट्स Manish Sisodia ने लगाई हैं, जो पाँच दिन की वो मुलाकात की इजाज़त चाहते हैं, क्या आपने उसका वेरिफिकेशन किसी चिकित्सा विशेषज्ञों से कराया है? इस पर सीबीआई और ईडी के वकीलों ने कहा कि उन्हें अभी तक इन दस्तावेजों का वेरिफिकेशन नहीं कराया है, लेकिन Manish Sisodia के वकील ने कहा कि हाई कोर्ट में जब इन्होंने अर्जी लगाई थी तब भी यही सर्टिफिकेट, यही रिपोर्ट दिए गए थे और उस समय उन्हें कंसीडर किया गया था। Manish Sisodia के वकील ने मामले की नज़ाकत को भांपते हुए यह भी कहा कि अगर पाँच दिन नहीं तो कम से कम दो दिन उन्हें अपनी पत्नी के पास रहने की, मुलाकात की इजाज़त दी जाए। अदालत ने आखिरकार उन्हें शनिवार को सुबह दस बजे से शाम चार बजे तक के बीच अपनी बीमार पत्नी से मिलने की इजाज़त दी है और वो भी पुलिस कस्टडी में रहेंगे। साथ ही मुलाकात करने के बाद वो उन्हें वापस जेल ले जाया जाएगा। अब हम बताएं कि सुप्रीम कोर्ट ने Manish Sisodia की जमानत अर्जी खारिज करते हुए क्या कहा था। सुप्रीम कोर्ट ने Manish Sisodia की जमानत अर्जी खारिज करते हुए ये कहा था कि अभी उन्हें जमानत नहीं दी जा सकती है। हाँ, ये देखा जाएगा कि निचली अदालत यानी विशेष अदालत से सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि छह से आठ महीने के भीतर ट्रायल पूरा कर दिया जाए। साथ ही ये भी शर्त लगाई कि अगर तीन महीने में ट्रायल की रफ्तार बहुत मध्यम रही, संतोषजनक नहीं रही, तो Manish Sisodia तीन महीने बाद फिर से नियमित जमानत के लिए अर्जी दाखिल कर सकते हैं। तो फिलहाल उन्हें अगले साल के शुरुआती दो महीनों तक तो इंतजार करना ही पड़ेगा, लेकिन ये ज़रूर है कि भले उन्हें नियमित जमानत नहीं मिल पाई हो, लेकिन दिवाली से ऐन पहले यानी धनतेरस, रूप चौदस, दिवाली और लाभ पंचम, इस बीच में उन्हें अपनी पत्नी से एक दिन मिलने की इजाज़त मिल गई है। यानी शनिवार को सुबह दस बजे से शाम चार बजे के बीच अपनी पत्नी से मुलाकात कर सकेंगे, बातचीत कर सकेंगे और जाहिर है अपने सुख दुख भी शेयर करेंगे। कैमरामैन अनिल जायसवाल के साथ संजय शर्मा।